दोस्तों, गोधरा कांड के बारे में तो आपने सुना ही होगा। इसके बाद हुए दंगों से जुड़ा एक अहम किरदार है social activist Teesta Setalvad. हाल ही में ये नाम फिर से सुर्खियों में है। जी हाँ दोस्तों, इसके पीछे की वजह है उनको मिली supreme court से अंतरिम जमानत। दोस्तों, Teesta Setalvad पर 2002 के गोधरा कांड के बाद हुए दंगों में निर्दोष लोगों को फंसाने के लिए फर्जी सबूत गढ़ने के आरोप है। खास बात तो ये है कि हाईकोर्ट का ऑर्डर है और फिर supreme court में Teesta की याचिका पर दो बार सुनवाई हुई है और वो भी एक ही दिन में। ऊपर से supreme court में यह सुनवाई छुट्टी के दिन हुई। ऐसे में लोगों के मन में सवाल जरूर होगा कि लाखों मामले पेंडिंग है, लेकिन supreme court ने इस मामले में ही तेजी क्यों दिखाई? आखिर क्या है गोधरा कांड और कौन है Teesta Setalvad? इसका दंगों से क्या लेना देना है? आइए जानते हैं दोस्तों इस वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। दरअसल गुजरात में 2002 के दंगों के आरोपियों को अदालत तक ले जाने वाले लोगों में जिनका नाम सबसे ऊपर आता है वो है social activist Teesta Setalvad. Teesta का जन्म उन्नीस सौ बासठ में मुंबई के एक सीनियर एडवोकेट फैमिली में हुआ था। उनके दादा एमसी Setalvad भारत के पहले अटॉर्नी जनरल थे। वो इस पद पर 1950 से उन्नीस तक रहे। Teesta Setalvad और उनकी organisation citizens for justice and peace ने गुजरात दंगों के पीड़ितों को इंसाफ दिलाने के लिए अड़सठ केस लड़े थे और 170 से ज्यादा लोगों को सजा दिलवाई है, जिनमें हजार से ज्यादा लोग मारे भी गए थे। लेकिन सवाल ये है कि उन्हें गिरफ्तार क्यों किया गया? इसके लिए हमें करीब 21 साल पीछे जाना होगा। साल 2002 में गुजरात के गोधरा स्टेशन पर साबरमती एक्सप्रेस ट्रेन के एस सिक्स डिब्बे में आग लगा दी गई थी, जिसमें उनसठ लोगों की मौत हो गई थी। बता दें कि यह ट्रेन अहमदाबाद जाने के लिए गोधरा स्टेशन से चली ही थी कि किसी ने चैन खींचकर गाड़ी को रोक दिया और फिर पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। उस समय ट्रेन में अयोध्या से लौट रहे तीर्थयात्री सवार भी थे। गोधरा कांड के बाद पूरे गुजरात में दंगे भड़क उठे। इन दंगों में एक हजार से ज्यादा लोग मारे गए थे, जिनमें सात सौ नब्बे मुसलमान और दो सौ चौवन हिंदू थे। गोधरा कांड के एक दिन बाद यानी 28 फरवरी को अहमदाबाद की गुलबर्ग हाउसिंग सोसाइटी में बेकाबू भीड़ ने उनसठ लोगों की हत्या कर दी थी। मरने वालों में उसी सोसाइटी में रहने वाले congress के पूर्व सांसद एहसान जाफरी भी शामिल थे। इन दंगों से राज्य में हालात इस कदर बिगड़ गए कि सिचुएशन को नॉर्मल करने के लिए तीसरे दिन सेना को उतारना पड़ा। इस घटना के समय नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे। मार्च 2002 में उन्होंने गोधरा कांड की जांच के लिए नानावती शाह आयोग बनाया। हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज केजी शाह और supreme court के रिटायर्ड जज जीटी नानावटी इसके सदस्य बने। आयोग ने अपनी रिपोर्ट का फर्स्ट पार्ट सितंबर 2008 को पेश किया। इसमें गोधरा कांड को सोची समझी साजिश बताया गया। साथ ही नरेंद्र मोदी, उनके मंत्रियों और वरिष्ठ अफसरों को क्लीन चिट दी गई। 2009 में जस्टिस केजी शाह का निधन हो गया, जिसके बाद गुजरात हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस अक्षय मेहता इसके सदस्य बने और तब आयोग का नाम नानावटी मेहता आयोग हो गया। आयोग ने दिसंबर 2019 में अपनी रिपोर्ट का दूसरा हिस्सा पेश किया। इसमें भी रिपोर्ट के पहले हिस्से में कई कई बात दोहराई गई। गोधरा कांड के बाद चले मुकदमों में करीब नौ साल बाद इकतीस लोगों को दोषी ठहराया गया। 2011 में एसआईटी कोर्ट ने 11 दोषियों को फांसी और 20 को उम्र कैद की सजा सुनाई। बाद में अक्टूबर 2016 में गुजरात हाईकोर्ट ने 11 दोषियों की फांसी की सजा को भी उम्र कैद में बदल दिया। लेकिन Teesta Setalvad और गुजरात दंगों के दौरान गुलबर्गा सोसाइटी पर हुए हमले के दौरान मारे गए congress के पूर्व सांसद एहसान जाफरी की पत्नी जकिया जाफरी ने एसआईटी की क्लोजर रिपोर्ट को चुनौती दी। एहसान जाफरी की पत्नी जाकिया जाफरी ने आरोप लगाया था कि उनके पति ने पुलिस और उस समय मुख्यमंत्री रहे नरेंद्र मोदी से कांटेक्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन किसी ने उनकी मदद नहीं की। उन्होंने गुजरात पुलिस के डायरेक्टर जनरल से नरेंद्र मोदी को मिलकर तिरसठ लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की अपील भी की थी, लेकिन यह अपील ठुकरा दी गई। इसके बाद जाकिया ने गुजरात हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। 2007 में हाईकोर्ट ने भी उनकी अपील खारिज कर दी। 2008 में जाकिया जाफरी और NGO citizens for justice and peace, जिसकी चीफ Teesta Setalvad हैं, दोनों जॉइंटली supreme court पहुंचे। 2009 में supreme court ने दंगों की जांच के लिए पहले से ही गठित एसआईटी को फिर से मामले की जांच के आदेश दिए। 2012 में एसआईटी ने अहमदाबाद की निचली अदालत में अपनी रिपोर्ट सौंप दी। एसआईटी ने नरेंद्र मोदी को ये कहते हुए क्लीन चिट दे दी कि एसआईटी के पास मोदी के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए सफिशिएंट एविडेंस नहीं है। इसके बाद दोस्तों 24 जून 2022 को एसआईटी की रिपोर्ट को चुनौती देने वाली याचिका को supreme court ने खारिज कर दिया। याचिका खारिज करते हुए supreme court ने यह भी कहा था कि इस मामले को जानबूझकर खींचा गया है और इसके अगले दिन ही Teesta Setalvad के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। इसमें supreme court द्वारा दिए गए बयान को ही आधार बनाया गया। Teesta Setalvad पर जालसाजी, नकली डॉक्यूमेंट्स पेश करने और बेगुनाह को फंसाने का आरोप लगाया गया और इन्हीं आरोपों के आधार पर 25 जून 2022 को Teesta Setalvad को गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद 30 जुलाई 2022 को अहमदाबाद की लोअर कोर्ट ने Teesta Setalvad की जमानत याचिका खारिज कर दी, जिसे चुनौती देते हुए उन्होंने जुलाई 2022 में गुजरात हाईकोर्ट का रुख किया था। 3 अगस्त 2022 को जमानत मामले में हाईकोर्ट ने गुजरात सरकार को नोटिस भेजा और सुनवाई की तारीख 19 सितंबर तय की गई। लेकिन इसी बीच Teesta Setalvad जमानत के लिए supreme court पहुंच गई और उन्हें 2 सितंबर 2022 को supreme court से इस मामले में अंतरिम जमानत मिल गई। वहीं अंतरिम जमानत देते हुए supreme court ने कहा था कि उनके रेगुलर बेल पर हाईकोर्ट फैसला सुना सकता है और जब तक हाईकोर्ट से Teesta को रेगुलर बेल नहीं मिल जाती वे देश के बाहर नहीं जा सकती हैं। लेकिन 1 जून 2023 को गुजरात हाईकोर्ट ने Teesta की रेगुलर बेल एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी और उन्हें सरेंडर करने को कहा। हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ 1 जून को ही Teesta ने supreme court का रुख किया था। इसके बाद supreme court के दो जजों जस्टिस अभय एस ओका और जस्टिस पी के मिश्रा की बेंच ने सुनवाई की, लेकिन अंतरिम जमानत देने के मुद्दे पर दोनों जजों में राय अलग अलग थी। इसके बाद केस सीजेआई को भेज दिया गया। सीजेआई ने केस को सुनने के लिए तीन जजों justice B R Gavai, A B Bopanna और दीपांकर दत्ता की बेंच बनाई और बेंच ने रात में सुनवाई की। इस दौरान Teesta के वकील सी यू सिंह ने अंतरिम जमानत देने के लिए रिक्वेस्ट की। वहीं सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने Teesta को राहत देने के विरोध में दलीलें दी। काफी देर तक चली इस बहस के बाद दोस्तों supreme court ने गुजरात हाई कोर्ट के फैसले पर एक वीक तक के लिए रोक लगा दी थी। इस मामले पर 5 जुलाई को फिर से supreme court में सुनवाई हुई और इस दौरान कोर्ट ने Teesta की अंतरिम जमानत को 15 जुलाई तक बढ़ा दिया। जैसे कि हम बता चुके हैं, supreme court ने इस केस में सुनवाई रात में ही की थी। ऐसे में जानना भी जरूरी हो जाता है कि आखिर कोई भी कोर्ट किन मामलों में रात में सुनवाई करता है और इसका क्या प्रोसेस है। दरअसल supreme court में दो तरह के मामले जाते हैं। पहले वो मामले होते हैं जिन्हें पहली बार supreme court में सुनवाई के लिए लिस्ट किया जा रहा हो और दूसरे वो जो पहले से supreme court में चल रहे होते हैं। ऐसे मामले जिनकी पहले ही सुनवाई हो चुकी होती है, उनमें सुनवाई की अगली तारीख क्या होगी, इसे लेकर अभी कई विवाद हैं। इसमें एक केस मेंशनिंग ऑफिसर होता है। वकील को उसके सामने केस को मेंशन करना होता है। उन्हें ये बताना होता है कि केस को इमीडिएटली क्यों सुनाया जाए। उसके बाद बेंच एक तारीख तय करती है। ये एक बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है दोस्तों। केस की सुनवाई कब होगी इसकी कोई फिक्स टर्म नहीं थी, लेकिन 28 जून को supreme court ने एक नया सर्कुलर जारी किया। इस सर्कुलर में कहा गया कि नए मामलों में जो शनिवार, सोमवार और मंगलवार को फाइल किए जाएंगे वह अपने आप ही अगले सोमवार को लिस्ट हो जाएंगे, यानी सुनवाई कब होगी ये तय हो जाएगा। सर्कुलर में कहा गया कि जो वकील दी गई तारीखों से पहले अपने केस को लिस्टेड करना चाहते हैं तो उन्हें एक दिन पहले शाम 3 बजे तक मेंशन प्रोफॉर्मा मेंशनिंग ऑफिसर के सामने जमा करना होगा। वहीं जो वकील उस दिन सुनवाई चाहते हैं उन्हें सुबह 10:30 बजे तक मेंशनिंग ऑफिसर के सामने अपना मेंशन प्रोफॉर्मा और लेटर ऑफ अर्जेंसी जमा करना होगा। सर्कुलर के मुताबिक चीफ जस्टिस लंच समय के दौरान इन पर फैसला करेंगे। यह प्रोसेस 3 जुलाई से शुरू हो गई है। लेकिन क्या supreme court में रात के समय, वो भी छुट्टी वाले दिन, सुनवाई हो सकती है? दोस्तों बता दें कि supreme court में शनिवार और रविवार को छुट्टी रहती है और जनरली मामलों की सुनवाई 4 बजे तक ही होती है। लेकिन Teesta Setalvad के मामले में छुट्टी के दिन सुनवाई हुई, वो भी शाम 4 बजे के बाद। दरअसल जनरल प्रोसीजर के चलते आप कंसर्न रजिस्ट्रार के सामने किसी भी केस को मेंशन कर सकते हैं। अगर इमीडिएटली सुनवाई की जरूरत है तो रजिस्ट्रार के घर पर भी केस को मेंशन कर सकते हैं। फिर अगर रजिस्ट्रार को ठीक लगता है तो वो मामले से जुड़े जज को मेंशन करता है और अगर जज को ठीक लगता है तो वो कभी भी बेंच का गठन करके केस की सुनवाई तय कर सकता है। उसमें कोई कानूनी रुकावट नहीं है कि छुट्टी वाले दिन या फिर देर रात बेंच नहीं बैठ सकती। सीजेआई के पास डिस्क्रिशनरी पावर है कि अगर उन्हें ठीक लगता है तो वो रविवार की रात को भी केस के लिए बेंच का गठन कर सकते हैं। इसके बाद केस की सुनवाई जज के घर पर या supreme court के परिसर में कहीं भी की जा सकती है, क्योंकि जहां जज है कोर्ट वहीं पर है। रही Teesta Setalvad की बात, तो गुजरात हाई कोर्ट ने Teesta को इमीडिएटली सरेंडर करने के आदेश दिए थे, लेकिन वहीं supreme court से उन्हें कुछ मामलों में जमानत मिली हुई है। ऐसे में कोर्ट को यह लगा कि उन्हें इस मामले पर इमीडिएटली सुनवाई करनी चाहिए, इसलिए कोर्ट ने एक ही दिन में 2 बार बेंच बिठाई। इसके लिए कोई तय कानूनी नियम नहीं है, ये कोर्ट की डिस्क्रिशनरी पावर है कि कौन सा केस इमीडिएटली सुनाना है, कौन सा जनरल कामकाज के दिनों में सुनाया जाएगा। ये जजों पर ही डिपेंड होता है। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Teesta Setalvad सही है या सच में उन्होंने निर्दोषों को फंसाने की कोशिश की है? कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें।